जी हाँ, हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। Free dish D T H system channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज मैं एक अपडेट लेकर आया हूँ, वो है हमारी Turksat बयालीस डिग्री को कैसे सेट करना है। मुझे एक आज कमेंट आया मेरे एक दोस्त का, वो उनका कहना है, उनका नाम है मोहम्मद सलीम। तो मोहम्मद सलीम भाईजान, मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो हमारे और भी जो दर्शक हैं जो बयालीस डिग्री को ट्रैक करना चाहते हो, तो मैं उन्हीं के लिए वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। तो सभी वीडियो को वॉच कीजिए, पूरा फुल वॉच कीजिए, ठीक है। मैं कैसे इसको ट्रैकिंग कर रहा हूँ सब आपके सामने होगा और आप उसको देखना भी मैं क्या क्या करता हूँ, तो उस उसी चीज़ को आप फॉलो करना है और आप इजीली इस सैटेलाइट को ट्रैक कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो हम शुरुआत करें, प्लीज़ जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ये हमारी वीडियोज़ को है उसको भी लाइक कीजिए, शेयर करना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, एक दूसरे की मदद कीजिए आप, ठीक है। तो मैं बिल्कुल ट्रू न्यूज़ लेकर आता हूँ, बिल्कुल सच्ची खबर लेकर आता हूँ ताकि आपकी हेल्प हो सके, ठीक है। वन एक प्रयास में ही आपका जो कोई भी डिश ट्रैकिंग है वो सफल हो, तो इसलिए मैं वीडियो बिल्कुल आपके लिए एकदम नीट एंड क्लीन बनाता हूँ ताकि आपको समझ आसानी से आ जाए। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करें। तो दोस्तों मेरा ये अभी डीडी फ्री डिश पर मैंने इसको भी सेट किया हुआ है, ठीक है। आपको दिखाने के लिए इसको मैंने डीडी फ्री डिश का इसका फोकस रखा हुआ है, आप देख रहे हैं बिल्कुल डीडी फ्री डिश का। और मैं इसका सिग्नल भी आपको एक बार बता देता हूँ। सिग्नल और सब बताना ज़रूरी है ताकि आपको पता लग जाए मेरी डिश अभी यहाँ पर है और मैं जब इसको बयालीस डिग्री तक लेकर जाऊँगा तो ये कितना घुमाना है, कितना सीधा रखना है, ठीक है। अभी ये डिश का जो है फेस है थोड़ा ऊपर की ओर है, अभी मैं जब इधर को जाऊँगा इसका फेस पूरा बिल्कुल सीधा हो जाएगा, सीधा से थोड़ा आगे झुका हो, ठीक है। तो अभी मैं इसका आपको सिग्नल बता दूँ जल्दी से। जी हाँ, मुझे अभी छियासठ सिग्नल मिल रहा है, सिक्सटी सिक्स सिग्नल मिल रहा है। ये हमारा डीडी फ्री डिश का स्क्यू है, ठीक है। तो अभी हम बयालीस डिग्री को सेट करने के लिए इसका स्क्यू चेंज करेंगे, मगर उससे पहले मैं आपको इसका सिग्नल बता दूं क्योंकि मैंने डीडी फ्री डिश को सेट किया हुआ ताकि आपको आसानी हो जाए, ठीक है। आपको आसानी हो जाए इसलिए मैं ये आपको सभी प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, एक सौ दस नब्बे वर्टिकल उनतीस पाँच सौ का मुझे इतना सिग्नल मिला है ये। तो चलिए अभी मैं आपको बयालीस डिग्री ट्रैक करके दिखाऊंगा इसको फोकस से। चलिए आप बिना देर किए बयालीस डिग्री को सेट करते हैं, ठीक है। अभी मैं बयालीस डिग्री की टीपी सिलेक्ट कर लेता हूँ जल्दी से।
दोस्तों जब भी कोई सैटेलाइट को ट्रैक करना हो ना हो तो आपके पास तीन चार टीपी रखो। एक टीपी से सिग्नल आ गया, दूसरी टीपी को चेक करो, वहाँ से सिग्नल आ रहा है, अगर थोड़ा सा भी आ रहा है एल एन बी स्क्रू को मूवमेंट करो, ठीक है, उससे भी आपको सिग्नल मिल जाएगा, ठीक है। अगर डिश की घुमाने की जरूरत पड़ती है उसको भी थोड़ा हैंडल करो, तो आपके दो तीन टीपी से सिग्नल आ गया, दो टीपी से भी सिग्नल आ गया तो समझ लो आपके सभी टीपी से सिग्नल आ जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं आपके सामने वो प्रोसीजर करके दिखाऊंगा, ठीक है। मैंने टीपी सेलेक्ट कर ली बयालीस डिग्री की, अभी मैं इसकी मूवमेंट करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले मैं अभी एल एन बी स्क्यू को चेंज करना चाहूँगा, ठीक है। ये देखिए मैं इसको कितना चेंज करता हूँ, ये इतना चेंज करना है, ठीक है। इस बस इतना काम रखना है आपको, ज़्यादा नहीं घुमाना, ठीक है। कई बार वायर होती है ना, नीचे रखना है इसको, वायर का जो रेंज होती है ऊपर नहीं रखना, इसको नीचे रखना है, ठीक है। एल एन बी हमेशा नीचे की ओर रखनी है, यहाँ पर स्पेस होनी चाहिए खाली, ये स्पेस होनी चाहिए, पूरा आगे की ओर नहीं होना चाहिए, ना ही पीछे की ओर नहीं होना चाहिए, इधर स्पेस होनी चाहिए, एक उंगली की यहाँ पर स्पेस होनी चाहिए। ये देखिए मैं कितना घुमा रहा हूँ वो देखते जाइए, थोड़ा और आगे हो जाता हूँ। सिग्नल मुझे मिल गया दोस्तों, ठीक है, सिग्नल मिल गया। अब मैं इसको सेट कर देता हूँ। सिग्नल मुझे मिल गया दोस्तों, ठीक है। तो मैं अभी देखता हूँ दूसरी टीवी से मुझे सिग्नल मिला कि नहीं मिला, वो ज़रूर चेक करना है, ज़रूरी है। दूसरी टीवी से भी मुझे सिग्नल मिल गया, ठीक है। एक और टीवी से मुझे सिग्नल चाहिए, वो भी मैं थोड़ा सा ट्राई करूँ। तो ये सिग्नल मुझे मिल गया दोस्तों, मैंने थोड़ी सी मूवमेंट की और सिग्नल मिल गया। एक और टीवी मैं ट्राई करता हूँ, एक टीवी और मेरे पास है, L N B skew check कर लेता हूँ। लीजिए मैं आपको दिखाता हूँ, सिग्नल मुझे मिल गया। मैंने एक टीपी से ट्राई की है, ठीक है, सिग्नल मिला। दूसरी टीपी से भी मैंने सिग्नल निकाल लिया। ये देखो दोस्तों, मैं आपको वो टीपी दिखा रहा हूँ, मुझे कौन कौन सी टीपी से सिग्नल मिला, एक बार मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ एडजस्टमेंट करके। ये देखिए पहली टीपी से सिग्नल मिला मुझे, ये दूसरी टीपी है, ठीक है, दूसरी टीपी से मुझे सिग्नल मिल चुका है, ये देख लीजिए, ठीक है। ये वो तीसरी टीपी है, टीपी भी नोट करते जाइए, ठीक है। मैं टीपी जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, देखिए ना दोस्तों, ये देखिए, ठीक है, ये चार टीपी है, मुझे चारों टीपी से सिग्नल मिला है दोस्तों, ठीक है। ऐसे ही ट्रैक करना है सभी चार टीपी, या अगर तीन टीपी दो टीपी तो रखनी रखनी है, ठीक है। ये ऐसे ही होगा ट्रैक, नहीं तो एक टीपी से कुछ नहीं होने वाला। एल एन बी स्क्रू कैसा रखना है ये देख लीजिए ये दोस्तों, ठीक है। एल एन बी स्क्रू बिल्कुल ऐसा रखना है ये, ओके, ठीक है। और डिश कैसे खड़ी होनी चाहिए ये भी देख लीजिए। डिश इतनी खड़ी है, मैं साइड से आपको दिखा रहा हूँ, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल लगभग सीधी है, थोड़ी सी टेढ़ तिरछी है, ठीक है, ऐसे रखना। तो ये वो इन्फॉर्मेशन थी हमारे मोहम्मद सलीम भाई के लिए, तो और उनके और अन्य दोस्तों के लिए भी है, ठीक है, जो बयालीस डिग्री को सेट करना चाहते हो। तो ये मैंने उनके लिए वीडियो बनाया जो बयालीस डिग्री ट्रैक करना चाहते हैं दो दो फीट डिश पर। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में जो बताना है, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Take care, have a nice day. और ख़ास करके इस गर्मी में सभी अपने बड़ों का ज़रूर ख्याल रखें। टेक केयर, धन्यवाद।